नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति को लेकर Jharkhand बंद स्थगित, अब 19 अप्रैल को बंद। राज्य के नियोजन नीति के विरोध में पूर्व घोषित कार्यक्रम में बदलाव किया गया है। Jharkhand स्टूडेंट यूनियन ने शुक्रवार को बताया है कि नियोजन नीति के खिलाफ पूर्व में 8 अप्रैल को सीएम आवास घेराव और 10 अप्रैल को Jharkhand बंद के कार्यक्रम को स्थगित कर दिया गया है। अब 17 अप्रैल को सीएम आवास का घेराव किया जाएगा। वहीं 18 अप्रैल को मशाल जुलूस निकाला जाएगा और 19 अप्रैल को Jharkhand बंद रहेगा। बता दें, छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आकस्मिक निधन और परिजनों के प्रति संवेदना दिखाते हुए आंदोलन के कार्यक्रम में परिवर्तन किया गया। छात्र नेता मनोज यादव ने कहा है कि टाइगर जगरनाथ महतो खतियान के सच्चे समर्थक थे। Hemant सरकार को इस 60-40 वाली नियोजन नीति को वापस लेते हुए जल्द से जल्द खतियान आधारित संवैधानिक नियोजन नीति लागू कर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करनी चाहिए। Jharkhand के मौसम को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। Jharkhand के पश्चिमी और निकटवर्ती मध्य भागों में 8 अप्रैल को कहीं-कहीं गर्जन के साथ वर्षा, वज्रपात और ओलावृष्टि की भी आशंका है। इस दौरान तेज हवाएं चल सकती है। इसके बाद 9 अप्रैल को भी दक्षिणी और निकटवर्ती मध्य भागों में वर्षा और वज्रपात होने की आशंका है। तेज हवा चलने की भी आशंका है। वहीं बता दें कि पिछले 24 घंटे में राज्य का मौसम शुष्क रहा। सबसे अधिक उच्चतम तापमान 38 डिग्री सेल्सियस जमशेदपुर में, जबकि सबसे कम न्यूनतम तापमान 17.6 डिग्री सेल्सियस गढ़वा में दर्ज किया गया। मौसम विभाग के अनुसार जारी पूर्वानुमान के मुताबिक 10, 11, 12 और 13 अप्रैल को मौसम साफ और शुष्क रहेगा। मेघ गर्जन के साथ वर्षा होने की संभावना नहीं है। दामोदर तट पर जगरनाथ महतो के अंतिम संस्कार में उमड़ा जनसैलाब। दिवंगत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का अंतिम संस्कार उनके गांव में हुआ। अंतिम संस्कार दामोदर तट पर किया गया। उन्हें मुखाग्नि अखिलेश महतो ने दी। कार्यक्रम में सीएम Hemant सोरेन, विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता, मंत्री बादल पत्रलेख, चंपाई सोरेन, मिथिलेश ठाकुर, हफीजुल हसन, आलमगीर आलम, विधायक बिरंची नारायण, दशरथ गगई, मथुरा महतो, कुमार जयमंगल, सुदीप कुमार सोनू, राज सिन्हा, डॉक्टर लंबोदर महतो, अमर कुमार बाउरी, सरफराज अहमद, रविंद्र पांडे सहित अन्य भाजपा, कांग्रेस सहित अन्य नेता शामिल हुए। इधर अंतिम यात्रा में हजारों लोग शामिल हुए। अपने नेता की अंतिम झलक पाने को पुरुष और महिलाओं का हुजूम उमड़ पड़ा। इस दौरान मुख्यमंत्री दामोदर तट पर मौजूद रहे और कुछ देर के बाद दिवंगत नेता के स्वजनों को सांत्वना देकर वहां से वापस Ranchi के लिए रवाना हो गए।
कोरोना से निपटने के लिए तुरंत भेजे पचास हजार डोज। Jharkhand सरकार ने केंद्र से कहा है कि वह कोरोना से निपटने के लिए तैयार है, लेकिन राज्य में कोविड वैक्सीन खत्म होने से टीकाकरण प्रभावित हो रहा है। राज्य सरकार ने केंद्र से अविलंब कम से कम पचास हजार डोज वैक्सीन उपलब्ध कराने का अनुरोध किया ताकि टीकाकरण सुचारू रूप से चल सके। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने शुक्रवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया से यह अनुरोध किया है। इस दौरान केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कोरोना से निपटने की तैयारी का जायजा ले रहे थे। इसी क्रम में राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने धनबाद व जमशेदपुर में नए नर्सिंग कॉलेज की स्थापना की स्वीकृति देने की भी मांग की है। साथ ही पीएसए ऑक्सीजन प्लांट के रख रखाव तथा मानव संसाधन के राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के लिए राशि खर्च किए जाने की मांग रखी है। सरना झंडा के अपमान के खिलाफ आठ को Ranchi बंद। Jharkhand पहान महासंघ, केंद्रीय सरना समिति, रांची सरना प्रार्थना महासभा एवं विभिन्न आदिवासी संगठनों के द्वारा सरना झंडा जलाने एवं अपमानित करने को लेकर जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम से लेकर अल्बर्ट एका चौक तक 8 अप्रैल को Ranchi बंद की पूर्व संध्या पर शुक्रवार को मशाल जुलूस निकाला गया। मशाल जुलूस में बड़ी संख्या में पहान पुजार, महिला, पुरुष हाथों में मशाल एवं हाथों में तख्तियां लिए हुए सरना झंडा जलाने को लेकर आक्रोश व्यक्त कर रहे थे। इस दौरान असामाजिक तत्वों की गिरफ्तारी की मांग की गई। Jharkhand पहान संघ के अध्यक्ष जगदीश पहान ने बताया है कि सरना झंडा को अपमानित किया जाना निंदनीय है, इसे किसी कीमत पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। असामाजिक तत्वों की गिरफ्तारी जल्द से जल्द हो, इसी मांग को लेकर शुक्रवार को Ranchi में जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम से लेकर अल्बर्ट एका चौक तक मशाल जुलूस निकाला गया और विरोध दर्ज कराया गया। शनिवार 8 अप्रैल को Ranchi बंद का आह्वान किया गया है। सिर्फ आवश्यक सेवाओं को बंद से छूट रहेगी। कोरोना को लेकर 10-11 अप्रैल को राज्य में मॉक ड्रिल। Jharkhand में कोरोना के बढ़ते मामले को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट पर है। इसी कड़ी में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने देश के 25 राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर राज्यों की तैयारियों की समीक्षा की। इस दौरान Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़कर राज्य में कोरोना के वर्तमान हालात पर चर्चा की है। गौरतलब है कि राज्य में कोरोना के 60 सक्रिय मरीज हैं। बैठक के दौरान अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह मौजूद रहे। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि 10 और 11 अप्रैल को राज्य भर में मॉक ड्रिल किया जाएगा। इसके पूर्व 9 अप्रैल को राज्य के सभी जिलों के उपायुक्तों और सिविल सर्जन के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोरोना की तैयारियों को लेकर समीक्षा की जाएगी। उन्होंने कहा है कि राज्य में कोविड वैक्सीन की कमी है, ऐसे में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से राज्य के लिए वैक्सीन की मांग की गई। राज्य के चार आरटीपीसीआर लैब आईसीएमआर के मान्यता के इंतजार में हैं। ऐसे में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से लैब को जल्द मान्यता देने का आग्रह किया गया ताकि राज्य में जांच की रफ्तार को अव्यापक रूप से बढ़ाया जा सके।
Jharkhand के शिक्षा मंत्री को सीएम सहित मंत्रियों विधायकों ने दी श्रद्धांजलि। Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता मंत्री जगरनाथ महतो का पार्थिव शरीर Ranchi पहुंचा। शुक्रवार सुबह विशेष विमान से दिवंगत शिक्षा मंत्री का शव Ranchi लाया गया। यहां शिक्षा मंत्री के पार्थिव शरीर को फूल मालाओं से सजे एम्बुलेंस में रखा गया। इसके बाद पार्थिव शरीर सीधे Jharkhand विधानसभा ले जाया गया, जहां मुख्यमंत्री, राज्यपाल, कैबिनेट मंत्री सहित विभिन्न राजनीतिक दलों के नेता और आम लोग उनका अंतिम दर्शन कर सके, श्रद्धांजलि दे सके। बता दें कि लंबी बीमारी से जूझ रहे शिक्षा मंत्री का गुरुवार को सुबह चेन्नई में निधन हो गया था। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, स्पीकर रविंद्रनाथ महतो, कैबिनेट मंत्री, सभी दलों के विधायक और वरीय पदाधिकारियों ने दिवंगत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को श्रद्धांजलि दी। पुलिस ने मातमी धुन बजाकर अंतिम सलामी दी। जगरनाथ महतो के निधन पर सहायक प्राध्यापक संघ ने की शोक सभा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो के आकस्मिक निधन पर डॉक्टर रामदयाल मुंडा पार्क में सहायक प्राध्यापक संघ ने शोक सभा का आयोजन किया। इसकी अध्यक्षता डॉक्टर त्रिभुवन कुमार शाही ने की। सहायक प्राध्यापक संघ Ranchi विश्वविद्यालय और सभी प्राध्यापकों ने दिवंगत जगरनाथ महतो की आत्मा की शांति के लिए दो मिनट मौन रखा। शोक संवेदना हेतु बैठक में Ranchi विश्वविद्यालय के विभिन्न विभागों और अंगीभूत महाविद्यालय से doctor Tribhuvan Kumar Shahi, doctor Ram Kumar Tirkey, doctor Shashi Vinay Bhagat शामिल थे। ईडी ने लिखा साहेबगंज एसपी को पत्र। Jharkhand के साहेबगंज जिले में एक हजार करोड़ के अवैध खनन में नई कड़ियां जुड़ने लगी है। साहेबगंज के नींबू पहाड़ी में अवैध खनन के मामले में साहेबगंज के सदर थाना में दर्ज केस में ईडी की ईसीआरआई के बाद नए सिरे से मुख्यमंत्री के बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा और उनके सहयोगी विष्णु यादव उर्फ छोटू यादव पर ईडी ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। बता दें, Ranchi जेल में रहते हुए पंकज मिश्रा के द्वारा अवैध खनन कराने के मामले में ईडी ने साहेबगंज एसपी अनुरंजन किस्पोट्टा को पत्र लिखा है। पत्र में ईडी ने लिखा है कि 5 अप्रैल को एजेंसी के द्वारा किए गए जांच में नींबू पहाड़ी समेत कई जगहों पर अवैध खनन के साक्ष्य पाए गए। Jharkhand में आंगनबाड़ी सेविकाओं को स्मार्टफोन देने की योजना तोड़ रही दम। केंद्र सरकार ने पोषण अभियान के तहत कुपोषण मुक्त भारत का लक्ष्य तय किया है। इसके लिए भारत सरकार के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने देश की सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं को स्मार्टफोन देने की योजना बनाई थी, लेकिन Jharkhand में इस योजना ने दम तोड़ दिया, जबकि देश के अन्य राज्यों में आंगनबाड़ी सेविकाओं के हाथ में दो साल पहले स्मार्टफोन है। बता दें, आंगनबाड़ी केंद्रों में दी जाने वाली सेविकाओं के कुशल प्रबंधन के साथ ही पोषाहार परिणामों की भी रियल टाइम मॉनिटरिंग हो रही है। सीएम आवास व सचिवालय की 200 मीटर की परिधि में निषेधाज्ञा। Ranchi बंद के आह्वान को देखते हुए सीएम आवास व सचिवालय की 200 मीटर की परिधि में निषेधाज्ञा लागू कर दी गई है। उपायुक्त और एसएसपी ने संयुक्त आदेश जारी कर स्पष्ट कर दिया है कि सीएम आवास और सचिवालय के 200 मीटर की परिधि में जुलूस, रैली, प्रदर्शन व घेराव नहीं किया जा सकता है। उल्लंघन करने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। निषेधाज्ञा सुबह आठ बजे से रात साढ़े ग्यारह बजे तक लागू रहेगी।
वहीं विभिन्न आदिवासी संगठनों ने सरना झंडा के अपमान के विरोध में शनिवार को Ranchi बंद बुलाया है। बंद को देखते हुए शहर भर में 1500 पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया है। इनमें रैपिड एक्शन पुलिस, क्यूआरटी, इको व जिला पुलिस हथियार और लाठी पार्टी को लगाया गया है। रघुवर दास ने टाटा स्टील प्रबंधन को लिखा स्कूल खोलने का पत्र। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने टाटा स्टील के सीईओ एवं प्रबंधन निदेशक टीवी नरेंद्रन को पत्र लिखकर कंपनी द्वारा वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस के लिए बनाई जाने वाली विकास योजनाओं में जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा क्षेत्र पर विशेष ध्यान देने का आग्रह किया। उन्होंने राष्ट्रीय स्तर की स्कूली शिक्षा के लिए जमशेदपुर पूर्वी में एक उच्च मानक के स्कूल की स्थापना करने की मांग की है। रघुवर दास ने कंपनी प्रबंधक द्वारा प्रत्येक वित्तीय वर्ष में जमशेदपुर के नागरिकों को दी जाने वाली विशेष सुविधाओं की सराहना करते हुए कहा है कि वे चाहते हैं कि वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस की योजना में गैर कंपनी क्षेत्र के मोनीफीट, मोहरदा, नामदा बस्ती, महानंद बस्ती, हरिजन बस्ती में घर घर जलापूर्ति की जाए। कुर्मियों का आंदोलन जारी। कुर्मी समाज के बैनर तले कुर्मियों द्वारा घाघार घेरा कर्मसूची के अंतर्गत पश्चिम बंगाल के खेमासुली रेलवे स्टेशन के पास रेलवे ट्रैक और हाईवा जाम की स्थिति शुक्रवार को तीसरे दिन भी जस की तस है। आंदोलनकारी रेलवे ट्रैक और हाईवे पर जमे हुए हैं और हटने का नाम नहीं ले रहे। रेल प्रशासन और पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा जाम को हटाने की दिशा में अब तक कोई पहल नहीं की गई। जाम स्थल से वाहनों की लाइन करीब बावन किलोमीटर दूर खाड़ा मौदा पर पहुंच गई है। वहीं एन एच उनचास थम सा गया है। विभिन्न होटलों और ढाबों के पास वाहनों का लाइन लगी है। समग्र शिक्षा अभियान के लिए बाईस सौ उनासी करोड़ का बजट मंजूर। समग्र शिक्षा अभियान के तहत वर्ष 2023-24 वित्तीय वर्ष के लिए लगभग बाईस सौ उनासी करोड़ रुपए के बजट की स्वीकृति मिली है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की प्रोग्राम अप्रूवल बोर्ड की 6 अप्रैल को नई दिल्ली में हुई बैठक में इस पर स्वीकृति प्रदान की गई। स्वीकृत बजट में सात प्रतिशत राशि केंद्र सरकार देगी, जबकि चालीस प्रतिशत राशि राज्य सरकार को वहन करना होगा। समग्र शिक्षा अभियान के तहत जिन कार्यक्रमों के लिए बजट की स्वीकृति मिली है उनमें आईसीटी, वोकेशनल एजुकेशन, समावेशी शिक्षा आदि महत्वपूर्ण है। वहीं तेईस चौबीस में आईसीटी कार्यक्रम उन चयनित स्कूलों में स्मार्ट क्लास तथा कंप्यूटर लैब की स्थापना के लिए राशि की स्वीकृति मिली है, जिनमें अभी तक इसकी व्यवस्था नहीं हो सकी है। तीन सौ बत्तीस अभ्यर्थियों की शिक्षक पद पर होगी नियुक्ति। स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा 2016 के मामले में Jharkhand उच्च न्यायालय में याचिका दायर करने वाले तीन सौ बत्तीस अभ्यर्थियों की नियुक्ति हाई स्कूलों में शिक्षक पद पर होगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने जांच के बाद इन अभ्यर्थियों की नियुक्ति की अनुशंसा स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को की, जिसके बाद विभाग के सचिव के रवि कुमार ने संबंधित जिलों के उपायुक्तों को पत्र भेजकर पंद्रह अप्रैल तक अनुशंसित अभ्यर्थियों की नियुक्ति का आदेश दिया है। धन्यवाद।